आज से हम आपका जो एक्सीलेंट ग्रामर है उसमें जो आपका फर्स्ट टॉपिक है क्लास ट्वेल्थ के अंतर्गत नरेशन यानी direct and indirect speech, यहाँ से मैं आपको स्टार्टिंग करा रहा हूँ और आपको पूरा कंप्लीट ग्रामर और लिटरेचर यहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर हुए हैं उनके भी सॉल्यूशंस मैं आपको कराऊंगा। तो बहुत अच्छे से आप समझेंगे बिल्कुल बेसिक से, जहाँ आप काफ़ी पैसे खर्च कर कर क्वेश्चंस में भी नहीं सीखेंगे वो चीज़ें मैं यहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध कराऊंगा, बशर्ते आपको लास्ट तक वीडियो को देखते रहना है। तो देखिए नरेशन, जो नरेशन होता है इसकी उत्पत्ति नरेट से हुई है। Narrate, N A double R A T E, इसका मतलब होता है टू से, यानी कि कहना। तो देखिए दोस्तों, स्पीच जो होता है वह दो प्रकार का होता है आपका, एक होता है direct स्पीच और दूसरा होता है Indirect स्पीच। अगर आपसे पूछे स्पीच कितने प्रकार का होता है तो आप कहेंगे दो प्रकार का, कौन सा? Direct स्पीच, दूसरा Indirect स्पीच। अब क्वेश्चन उठता है कि what is direct speech, direct speech क्या है? तो आप क्या कहेंगे कि स्पीकर्स वर्ड्स आर क्वाइटेड, यानी कि जो वक्ता के शब्द हैं वह कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर रखे जाएं, वही हमारा direct स्पीच होता है। अब Indirect स्पीच, यह Indirect स्पीच क्या होता है? तो speakers words are manipulated, speakers words are manipulated, यानी जो वक्ता के शब्द हैं उन्हें जब जोड़ दिया जाए वही आपका Indirect स्पीच होता है। तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब दोस्तों direct से जो आप Indirect बना रहे हैं इस पूरी की पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। क्या कहते हैं? ट्रांसफॉर्मेशन। सर क्वेश्चन उठता है कि यह ट्रांसफॉर्मेशन होता क्या है, तो आपको ध्यान रखना है चेंज इन द स्ट्रक्चर, यानी कि जो स्ट्रक्चर है, संरचना है, उसमें तो परिवर्तित, परिवर्तन हो जाए, but the meaning does not change, लेकिन जो वाक्य का अर्थ है वह परिवर्तित नहीं होना चाहिए। ध्यान रखना है स्ट्रक्चर में आप परिवर्तन कर सकते हैं लेकिन मीनिंग में कोई भी परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जैसे मैं कहूँ मैं धनी हूँ, तो कैसे कह सकते हैं मैं गरीब नहीं हूँ, गरीब नहीं हूँ तो मतलब मैं धनी हूँ, यानी कहने का मतलब है सेम वही अर्थ होना चाहिए। तो चलिए स्ट्रक्चर को देख लेते हैं कितनी कैटेगरीज में आप परिवर्तित कर सकते हैं और कैसे आप पहचान सकते हैं। तो स्ट्रक्चर की जो संरचना है वह पांच प्रकार की होती है। नंबर फर्स्ट असर्टिव, नंबर दो इंटरोगेटिव, नंबर थर्ड इंपरेटिव और नंबर फोर्थ ऑप्टेटिव और नंबर फिफ्थ एक्सक्लामेटरी। अब बारी बारी से इन्हें हम समझेंगे, लेकिन इसमें हम केवल आज प्रोनाउन, टाइम, टेंस इन चीज़ों को बदलना सीखेंगे। तो असर्टिव सेंटेंस को आप कैसे पहचानेंगे, यानी कि यह सब्जेक्ट से शुरू होगा और फुल स्टॉप पर ख़त्म होगा, वह असर्टिव सेंटेंस होता है। असर्टिव सेंटेंस दो प्रकार के होते हैं, अफर्मेटिव और नेगेटिव। आइए दोस्तों, मैंने यहाँ एक Direct speech लिखा है, Ravi said to me comma inverted comma through I am ill. यह इल है, I am ill. इल माने आप जानते हैं बीमार है, तो यहाँ टाइप करने में थोड़ी सी गलती हो गई है तो इल समझ लें इसे, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो रवि है यही तो बोलने वाला है और यही सेंटेंस का क्या है, सब्जेक्ट है। तो रवि आपका सब्जेक्ट भी है और स्पीकर भी है। अब इसने जो कुछ भी बोला है और जो कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर रखा गया है इसी को हम कहते हैं रिपोर्टेड स्पीच। क्या कहते हैं? Reported speech. अब दोस्तों जब रवि ने कोई बात कही है तो जिसे सुन सुनेगा तो वह सुनने वाला यहाँ मी है, वह आपका लिसनर है यानी कि श्रोता। अब यहाँ जो सैड टू आपका बचा तो सैड और केवल वैसे देखा तो सैड ही आपका रिपोर्टिंग वर्ब है। क्या है? रिपोर्टिंग वर्ब। अब यह जो कॉमाज लगे हैं यह आपके इन्वर्टेड कॉमाज होते हैं। क्या है? इन्वर्टेड कॉमाज। यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। रवि आपका सब्जेक्ट भी है, स्पीकर भी है, इसने जो कुछ भी बोला है वह आपका रिपोर्टेड स्पीच है और जिस बात को वक्ता की सुनी गई है उसे हम कहते हैं लिसनर। और जो सैड है वह आपका है रिपोर्टिंग वर्ब। और यह कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज आप देख रहे हैं, इन्हीं को आपको कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज समझना है। अब क्वेश्चन उठता है कि रिपोर्टिंग वर्ब क्या होती है, तो आपको ध्यान रखना है जो हमें टेंस और टाइम ऑफ रिपोर्टिंग स्पीच के बारे में बताती है। जो हमें टेंस और टाइम ऑफ रिपोर्टिंग स्पीच के बारे में बताती है उसी को हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं। अब टेंस के आधार पर कितना हो सकता है, प्रेजेंट हो सकता है, पास्ट हो सकता है और फ्यूचर हो सकता है। तो इन सभी चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए यहाँ हम प्रोनाउंस आपको चेंज करना सिखाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ कुछ छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखनी है। यह एस सी का मतलब है सब्जेक्टिव केस, यानी कि वही आपका वक्ता। ये पीसी का मतलब प्रियंका चोपड़ा कतई नहीं है, इसका मतलब है पजेसिव केस। पजेसिव केस दो प्रकार के होते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन। तो यहाँ पजेसिव प्रोनाउन ही रखे हैं। ओसी इसका मतलब है ऑब्जेक्टिव केस। तो देखिए आई सब्जेक्टिव केस है, इसका पजेसिव एडजेक्टिव है माई, ऑब्जेक्टिव केस है मी। यह आपको रटियाने चाहिए। वी, वी माने होता है हम, इसका पजेसिव एडजेक्टिव है अवर, ऑब्जेक्टिव केस है अस। You subjective case है तो इसका पजेसिव एडजेक्टिव योर होता है और you objective case होता है। ही जो होता है वह मैस्कुलिन सिंगुलर के लिए यूज होता है और his possessive adjective होता है, हिम ऑब्जेक्टिव केस होता है। सी का पजेसिव एडजेक्टिव हर होता है और ऑब्जेक्टिव केस भी हर होता है। इट का पजेसिव एडजेक्टिव इट्स होता है और ऑब्जेक्टिव केस इट होता है। दे का पजेसिव एडजेक्टिव देयर होता है और ऑब्जेक्टिव केस दैम होता है। तो इतनी सी चीज़ आपको माइंड में रख लेनी है दोस्तों। अब चलते हैं कैसे आप परिवर्तन करेंगे। आपने आज तक कुछ भी नहीं सीखा है तो वहाँ से मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आप बड़े ही आसानी से सीख जाएंगे। तो देखिए इन चीज़ों को आप चाहें तो हिंदी में भी नोट डाउन कर सकते हैं। यदि कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर, यदि कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर आई, आप जानते हैं सब्जेक्टिव केस होता है, माई पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है, मी ऑब्जेक्टिव केस होता है। अगर आपको कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज के अंदर आई, माई, मी दिया है तो इन्हें हम रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अनुसार बदलते हैं। और रिपोर्टिंग वर्ब मैंने बताया जहाँ से सेंटेंस स्टार्ट होगा वही आपका रिपोर्टिंग वर्ब होगा, तो उसी के अनुसार बदलते हैं। अब मान लीजिए उसमें रिपोर्टिंग वर्ब में आपका सब्जेक्ट कौन है, ही है। तो जब आप ही को यानी कि आई को ही से बदलेंगे तो आई के स्थान पर आपको लिखना होगा ही। अगर माई को आप ही से बदलेंगे तो आपको पॉजिटिव एडजेक्टिव ही का लिखना होगा हिज. अगर मी को आप ही, ही, ही से बदल रहे हैं तो ही का ऑब्जेक्टिव केस आपको लिखना होगा हिम। नहीं यही बात समझ में? आई को चेंज करना है ही से तो आप आई की जगह पर ही लिखेंगे। माई को ही से लिखना है, चेंज करना है तो ही का पॉजिटिव एडजेक्टिव माई के स्थान पर हिज लिख देंगे। मी को ही से चेंज करना है तो मी ऑब्जेक्टिव केस होता है तो ही का ऑब्जेक्टिव केस आप लिख देंगे हिम। इतनी सी बात समझ में आई। एग्जाम्पल देख लीजिए, आपको पर्सन चेंज करना सीखना है पहले। तो he said comma inverted comma शुरू I can do my work full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आई आया है, देख सकते हैं आप, यही मैंने बताया है। और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको माई देखने को मिला है। तो आपने ही का तो ही लिखा, सैड का आपने सैड लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट. आपको यहाँ इतना दिमाग नहीं लगाना है, केवल यहाँ आपको प्रोनाउन चेंज करना आना चाहिए। तो जैसे ही आप आई को ही से चेंज करेंगे तो आई आपका सब्जेक्टिव केस है, तो जब आप ही से आई को चेंज करेंगे तो आई के स्थान पर आपको लिख देना है ही। मैंने कैन का कोड कर दिया है, डू का डू रहेगा। माई को ही से चेंज करेंगे तो मैंने क्या कहा, ही का पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको ध्यान रखना है। माई को ही से चेंज करेंगे तो क्या लिख देंगे, हिज और वर्क का वर्क। आई होप पहला आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब मान ले मान लेते हैं सी आपका रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट है, अगर यह हमें आई से चेंज करना है तो आई के स्थान पर आप सी से चेंज करेंगे तो आपको लिख देना है सी। अगर माई को सी से चेंज करना है तो आपको लिख देना है हर, और मी को भी आप सी से चेंज कर रहे हैं तो आप लिख देंगे हर। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। तो देखिए he said comma inverted comma through I can cook my food full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए सी आपका सब्जेक्टिव केस है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में आई ही दिया है। तो कैसे बदलेंगे आप, सी का आपने सी लिखा, सैड का सैड रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट. बस केवल पर्सन चेंज करना आना चाहिए, वो मेरी टेंशन है, सब आप सीख जाएंगे। तो देखिए आई को जब सी से चेंज करेंगे तो आपको लिखना होगा सी, कैन का हो जाएगा आपका कुड और कुक का कुक रहेगा। माई को सी से चेंज करेंगे तो आपको लिखना होगा हर। अगर यहाँ ही होता तो क्या लिखते आप, हिज लिखते, और फूड का फूड। तो आपको दोनों केसेज अच्छे से समझ में आए होंगे। अब मान लीजिए यहाँ अगला कॉन्सेप्ट का कहता है आपका, यदि थर्ड पर्सन मैस्कुलिन सिंगुलर हो, मैस्कुलिन का मतलब है दोस्तों या तो जेंडर क्लियर ना हो, या तो जेंडर जेंडर क्लियर ना हो, तहाँ आप ही का ही को प्रायोरिटी देंगे, या फिर जैसे बॉय हो गया, ब्रदर हो गया, फादर हो गया, तो इनके लिए भी आपको क्या लिखना है, ही लिखना है। और टीचर, स्टूडेंट यह कॉमन है तो इनमें आपको प्रायोरिटी देनी है ही को। तो जब कॉमा इन्वर्टेड कॉमा में आई है तो आपको इनके अनुसार आपको लिख देना है ही, और माई है तो आपको लिख देना है हिज, मी है तो आप लिख देंगे हिम। जैसे कि एक एग्जांपल देख लेते हैं, my brother said comma inverted comma शुरू I can solve my problem full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए माई ब्रदर का आपने माई ब्रदर रखा, सैड का आपने सैड रखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट। यह कैसे हो रहा है आगे समझेंगे। लेकिन अब आपको आई ब्रदर से चेंज करना है, आई ब्रदर से चेंज करना है तो आप जानते हैं मैस्कुलिन है तो आपको यहाँ लिख देना है ही। कैन का कुड हो जाएगा, सॉल्व का सॉल्व हो जाएगा। माई को ब्रदर से चेंज करेंगे तो ही आपने प्रोनाउन माना है तो इसका पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको ध्यान में रखना है हिज होता है। तो आप क्या लिख देंगे यहाँ हिज, और प्रॉब्लम की बात करें तो प्रॉब्लम। अगर मान लीजिए यहाँ सिस्टर होता तो ही की जगह पर सी हो जाता आपका, और हिज की जगह पर क्या हो जाता, हर हो जाता, क्योंकि अभी पढ़ा है। अब देखिए द टीचर, यहाँ जेंडर क्लियर नहीं है। The teacher said comma inverted comma through I can teach my subject full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए द टीचर का आपने द टीचर लिखा, सैड का सैड लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट. आई आया है आपको तो आई को टीचर से चेंज करेंगे तो यह आपका कॉमन नाउन होता है, तो कॉमन नाउन के अंदर अंतर्गत आपको ही को ही प्रायोरिटी देनी होती है। तो आई के आई से जब टीचर को चेंज करेंगे तो आपको लिखना होगा ही। कैन का हो जाएगा could, teach का टीच रहेगा, माई को टीचर से चेंज करेंगे तो ही का पॉजिटिव एडजेक्टिव आप लिख देंगे हिज, और सब्जेक्ट का subject full stop. I hope पहला पर्सन आपको चेंज करना आ जा होगा। अब मान के चलिए कोई फेमिनाइन है और फेमिनाइन के लिए आपको सी मान लेना है, क्या मान लेना है, सी। तो सी के अकॉर्डिंग आप लगा देंगे तो यह एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, लिखा है मैंने। अब देखिए अब आपको कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज में आई माई मी ना दे, उसके स्थान पर कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज में you your you they. You आपका सब्जेक्टिव केस है, पॉजिटिव एडजेक्टिव है, और यू आपका ऑब्जेक्टिव केस है। तो आपको इसे रिपोर्टिंग वर्ब के ऑब्जेक्ट के अनुसार बदलना है। किसके अनुसार बदलना है, ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट आप जानते हैं, जैसे यदि ऑब्जेक्ट आपका हिम दिया है तो जब आप यू को चेंज करेंगे तो यू के बाद अगर वर्ब आई है तो यह सब्जेक्टिव केस होगा, इस चीज़ को लिख लें। और इस यू के बाद आपका हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब नहीं आएगा तो वह ऑब्जेक्टिव केस है। तो देखिए यदि ऑब्जेक्ट हिम दिया है और यू से आपको चेंज करना है तो आपको you subjective case है, इसीलिए हिम का सब्जेक्टिव केस आपको लिखना होगा ही। अगर योर दिया है तो योर पॉजिटिव एडजेक्टिव है, हिम का सब्जेक्टिव केस ही होता है तो ही का पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको लिखना होगा हिज.
अब मान लीजिए यू आपको एज अ ऑब्जेक्टिव केस में दिया है तो आपको जब हिम से ही चेंज करना है तो ऑब्जेक्टिव केस हिम ही रख दिया जाएगा। जैसे एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। I said to him comma inverted comma through you can write your letter full stop comma inverted comma में बंद। तो देखिए आई का आई लिखा है, सेड या सेड टू को मैंने टोल्ड में बदल दिया है, हिम का आपका हिम हो गया, तो यही तो लिखा है। अब यहाँ मान के चलिए आई होता तो आप आई से चेंज करके आई लिख देते, लेकिन यहाँ दिया है यू यानी कि तुम, तुम कौन भाई साहब, सुनने वाला, सुनने वाला कौन है आपका, हिम। तो इसीलिए आपने यहाँ दैट लगाकर यू को जब हिम से चेंज करेंगे तो आपको यहाँ सब्जेक्टिव केस ही का लिखना है, तो हो जाएगा ही। हिम का सब्जेक्टिव केस क्या हो जाएगा, ही। और कैन को आप कोड में बदल ही रहे हैं, राइट का राइट हो जाएगा, योर हिम से चेंज करेंगे तो हिम को आपको ध्यान रखना है इसका सब्जेक्टिव केस होता है हिज, तो इसका पजेसिव एडजेक्टिव हिज का हिज हो जाएगा, क्या हो जाएगा, हिज। और लेटर की बात करें तो लेटर फुल स्टॉप। बात क्लियर हुई होगी। अगर मान लीजिए आपका ऑब्जेक्ट हर दिया है रिपोर्टिंग वर्ब में, तो यू को आप सी लिख देंगे, योर को आप हर लिख देंगे और यू ऑब्जेक्टिव केस है तो उसके स्थान पर भी सी का ऑब्जेक्टिव केस हर लिख दिया जाएगा। अब बताइए कितनी बेहतरीन तरीके से पीडीएफ बनाई गई है, आसानी से आप लिखकर समझ सकते हैं। तो एग्जाम्पल देखते हैं। I said to her comma inverted comma through you are reading your book, your book. ठीक है दोस्तों, तो देखिए आई का आपने आई लिख दिया, सेड या सेड टू को आपने टोल्ड में बदल दिया, हर का हर लिख दिया, यहाँ तक इतनी ही छेड़खानी करनी है। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट लगा दिया। यू को आपको ऑब्जेक्ट से चेंज करना है, ऑब्जेक्ट है हर, लेकिन यू तो सब्जेक्टिव केस है तो हर का सब्जेक्टिव केस आप लिखना होगा सी, क्योंकि यही बताया गया है आपको। और यहाँ आर है तो सी के अकॉर्डिंग आपको टेंस में परिवर्तन करके लिख देना है वॉच। रीडिंग का आपका रीडिंग हो जाएगा, योर पजेसिव एडजेक्टिव होता है, ऑब्जेक्ट से चेंज करना है तो सी का पजेसिव एडजेक्टिव होता है हर, और बुक की बात करें तो बुक। एक और क्वेश्चन देख लीजिए इसी बात पर। She said to Madhu comma inverted comma through you are writing your letter full stop comma inverted comma में बंद। तो यहाँ देखिए एक फेमिनाइन जेंडर है तो आपने ही का ही लिखा, सेड या सेड टू को टोल्ड में बदल दिया, मधु का आपने मधु लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट. यू को जब आप मधु से बदलेंगे तो आप जानते हैं मधु फेमिनाइन है तो इसके लिए आप प्रोनाउन सी का यूज करते हैं, तो आप यहाँ यू को जब मधु से चेंज करेंगे तो आपको सी लिख देना है। क्या लिख देना है, सी। अगर आप मधु लिख देंगे तो वह नाउन का रिपीटेशन होगा तो वहाँ आपकी गलती मानी जाएगी। और सी के अकॉर्डिंग टेंस को चेंज करेंगे तो पास्ट में वॉज हो जाएगा, राइटिंग का राइटिंग, योर को मधु से चेंज करेंगे तो सी का पजेसिव एडजेक्टिव आपके जहन में हो जाना चाहिए, हर होता है तो आप क्या लिख देंगे यहाँ, हर। और लेटर की बात करें तो लेटर फुल स्टॉप। आज बनाना सीख जाएंगे आप, टेंशन ना लें। अब मान के चलिए यदि आपका ऑब्जेक्ट मी दिया है, क्या दिया है, मी, और जब आपको यू मी से चेंज करना है तो मी को आप लिख देंगे आई में, सब्जेक्टिव केस में। योर चेंज करना है मी के अकॉर्डिंग तो आई आपका सब्जेक्टिव केस हो गया तो उसका पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको लिख देना है माई, और यू आपको मी से चेंज करना है तो वह तो ऑब्जेक्टिव ही केस है तो आपका मी ही रहेगा। जैसे एग्जांपल देख लीजिए, he said to me comma inverted comma शुरू you have completed your written work full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए ही का आपने ही लिखा, सेड या सेड टू को आपने टोल्ड में बदल दिया, मी का मी हो गया। अगर यहाँ आई होता तो आप ही को आई को चेंज करते तो हाँ ही लिख देते, लेकिन यहाँ ऑब्जेक्टिव केस है तो यू को मी से जब चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका आई, क्योंकि सब्जेक्टिव केस लिखना है। हैव का आपने हैड लिख दिया, कंप्लीटेड का कंप्लीटेड। योर को आप मी से चेंज करना होगा ऑब्जेक्ट से तो इसका सब्जेक्टिव केस होता है मी का आई, तो उसका पॉजिटिव एडजेक्टिव आप लिख देंगे यहाँ माई और रिटन योर वर्क। देख लीजिए यही मैंने आपको बताया है। अब मान के चलिए यदि आपका ऑब्जेक्ट अस दिया है, क्या दिया है अस, जब आपको यू से इसे चेंज करना है तो आपको सब्जेक्टिव केस अस का लिखना होगा we, your से चेंज करना है तो इसका पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको लिखना होगा अवर, और ऑब्जेक्टिव केस तो आपको सेम ही देखने को मिलेगा जो यहाँ होगा। They said to us comma inverted comma through comma inverted comma through you are living in your room full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए ऑब्जेक्टिव केस क्या दिया है अस, तो दे का आपने दे लिखा, सेड टू का टोल्ड में बदल दिया, अस का अस अस लिखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट। यू को जब आप अस से चेंज करेंगे तो यू आपका सब्जेक्टिव केस है तो अस का सब्जेक्टिव केस आपको ने लिखा वी। टेंस चेंजिंग से आपको परेशान नहीं होना है, वर हो जाएगा, लिविंग का लिविंग रहेगा, इन का इन हो जाएगा। योर को अस से चेंज करेंगे तो अस का सब्जेक्टिव केस होता है वी, और वी का मैंने पॉजिटिव एडजेक्टिव आपको क्या लिखाया है अवर रूम। या फिर आप ध्यान रखें जब भी अस से आपको योर को चेंज करना है तो उसके स्थान पर आपको क्या लिख देना है अवर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, यदि देम या प्लूरल नाउन जैसे चिल्ड्रन, बॉयज, ईटीसी आपको दिया है, ईटीसी आपको दिया है तो यू को जब आप देम से चेंज करेंगे तो आपको दे लिखना है, योर को देम से चेंज करेंगे तो दे का पॉजिटिव एडजेक्टिव देयर लिखना है, और देम से अगर आप यू को चेंज कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव केस में तो देम ही लिखना है। जैसे एग्जांपल देख लीजिए, she said to them comma inverted comma through you can solve your question full stop comma inverted comma में वन। तो आपने सी का तो सी लिखा, सेड टू का आपने टोल्ड कर दिया, देम का आपने देम रखा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट लिखा। यू को जब आप देम से चेंज करेंगे तो यू आपका सब्जेक्टिव केस है, देम का सब्जेक्टिव केस होता है तो दे।
कैन का आपने कुड कर दिया, सॉल्व का सॉल्व रहेगा, योर को देम से चेंज करेंगे तो दे का पजेसिव एडजेक्टिव आपको क्या ध्यान रखना है, दे आर, और क्वेश्चन का क्वेश्चन जो हिंदी में लिखा है उसे भी आप नोट डाउन कर लें। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे the teacher said to the boys comma inverted comma शुरू you have done your work full stop comma inverted comma में वन। तो देखिए the teacher told the boys that, यहाँ तक आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ बॉय होता तो सिंगुलर नाउन होता तो आप यू को बॉय से चेंज करते तो ही लिख देते, लेकिन यहाँ तो यह प्लूरल है बॉयज, तो इसीलिए थर्ड पर्सन प्लूरल आपका होता है दे। हैव का आप लिख देंगे हैड, डन का डन रहेगा, योर को बॉयज से चेंज करेंगे तो हो जाएगा दे आर, और वर्क की बात करें तो वर्क फुल स्टॉप। अब इसके बाद देखिए यहाँ कॉमा इनवर्टेड कॉमा में यदि आपको वी दिया हो लेकिन यह एक स्पेसिफिक सेंस में हो तो वी का वी ही रहे, वी को दे में बदलेंगे और अवर को देयर में और अस को देम में बदलेंगे। अब ज़्यादातर आपको टीचर पढ़ा दे पढ़ा देते हैं कि आई और वी हमेशा सब्जेक्ट से चेंज होता है, नहीं दोस्तों ये एक कहना गलत होगा। मैं रीजन भी बताऊंगा, जैसे he said to her comma inverted comma शुरू we can go there full stop comma inverted comma में वन। यहाँ देखिए सब्जेक्ट आपका क्या है, सिंगुलर। अगर आप वी को सिंगुलर से चेंज कर सकते हैं क्या, यानी हम वह, यह कहना तो गलत होगा, तो इसीलिए आप या तो ये करें कि थर्ड पर्सन प्लूरल के पास जाएं तो वह क्या होता है दे, इस कॉन्सेप्ट से समझ लें आप। लेकिन वी का आप कभी भी ही ना करें गलती से, नहीं तो आपका नंबर काट लिया जाएगा। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि यह अपने आप में फर्स्ट पर्सन प्लूरल होता है और यह आपका थर्ड पर्सन सिंगुलर होता है। अब प्लूरल से सिंगुलर तो नहीं बदलेगा, इसीलिए प्लूरल से प्लूरल ही बदलना है, तो थर्ड पर्सन प्लूरल फिर भी आपका क्या होता है, दे ही होता है। तो देखिए ही का आपने ही लिखा, सेट टू को आपने टोल्ड में बदल दिया, हर का हर रहेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर दैट. वी का या तो सीधा ध्यान रखें दे में ही बदलना है, हम तुम क्या कहोगे, यानी कि उसने उसने उससे कहा कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज में हम वहाँ जा सकते हैं, तो आप क्या कहेंगे, वह वहाँ जा सकता है, बल्कि इन दोनों ने अपनी बात की है, तो इसीलिए आप कहेंगे कि उसने उसे बताया कि वे वहाँ जा सकेंगे, वे वहाँ जा सकेंगे, तो इसीलिए आपने क्या लिखा यहाँ, केवल दे लिखा। और अगला जो इम्पोर्टेंट है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है, यदि वी का यूज यूनिवर्सल ट्रूथ या जनरल सेंस में हो तो वी को नहीं बदलते हैं। अब जनरल सेंस क्या होता है दोस्तों, या यूनिवर्सल ट्रूथ क्या होता है, जैसे हम सभी को एक दिन मरना है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, ये सभी पर लागू होता है, यही जनरल सेंस है। तो हाँ, बोर्ड से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, हम अपने जीवन में बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, आप सर्च करिए बोर्ड एग्जाम्स को, तो देखिए he said comma inverted comma में शुरू we can not live without water या एयर। अब बताइए पानी के बिना एक ही दुनिया में नहीं रहेगा या सभी लोग नहीं रह पाएंगे, तो सभी हैं तो सभी पर लागू होता है, तो इसीलिए ही का ही लिखेंगे, सैड का सैड, दैट का दैट, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के स्थान पर। इसीलिए अब यहाँ वी को ही से चेंज ना करें, जनरल सेंस है तो इसमें टेंस में भी कोई चेंजिंग नहीं होगी। और भी एग्जाम्पल्स आप देख सकते हैं जो पूछे गए हैं आपसे, यह दो हज़ार देख सकते हैं ये वाला जो 2022 में भी पूछा है और ये सेम क्वेश्चन 2023 में भी पूछा है, मैंने इसे सॉल्व कराकर डाला है, आपको भी दिक्कत ना लें। और यहाँ वी मस्ट डाई यह भी चेंज नहीं होगा। उसके बाद थर्ड पर्सन्स, थर्ड पर्सन्स में आपका आ, जैसे he, his, her, boy, boys, she, they, teacher, boys, अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमाज में ये दिए हैं तो इनका आपको चेंजिंग नहीं करना है। जैसे देख सकते हैं he said comma inverted comma शुरू, he can buy a book full stop comma inverted comma में बंद। देखिए आपको ध्यान क्या रखना है, अगर यहाँ आई हो तो आपको सब्जेक्ट से चेंज करना है, यू हो तो ऑब्जेक्ट से चेंज करना है, अगर वी है तो दे में बदलना है। इसके बाद कुछ भी आपको देखने को मिले उसमें आपको परिवर्तन नहीं करना है। तो देख सकते हैं इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं हुआ है, सी का सी ही लिखा है। उसके बाद कुछ इम्पोर्टेंट एक्सेप्शंस हैं, इन्हें आप देख सकते हैं, जैसे कि रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तथा रिपोर्टेड स्पीच में अर्थात इन्वर्टेड कॉमाज के भीतर हैबिचुअल और यूनिवर्सल ट्रुथ हो, प्रिंसिपल हो, प्रोवर्ब्स हो, टेंसेज में Indirect में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। जैसे देख सकते हैं mother said comma inverted comma शुरू, honesty is the best policy, यानी कि ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है। तो ये कहावत है, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी। गलत भी आपको बताया, अगर करेंगे तो इस प्रकार से गलत हो जाएगा। तो इन पर विशेष ध्यान दें, ये पूछे जाते हैं। उसके बाद हम थोड़े से नीचे की ओर स्क्रॉल करते हुए चलेंगे, इसमें इम्पोर्टेंट ही आप देख सकते हैं सबके सब। उसके बाद सम इम्पोर्टेंट्स आपको चीज़ें ध्यान रखनी है। रिपोर्टेड स्पीच में मस्ट का प्रयोग हो तो मस्ट में नैतिक कर्तव्य, जिम्मेदारी, नियम, सिद्धांत आदि का बोध हो तो Indirect स्पीच में मस्ट का प्रयोग ज्यों का त्यों होता है, कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो यहाँ देख सकते हैं जिनमें कोई भी परिवर्तन नहीं है। लेकिन अगर मस्ट का प्रयोग प्रेजेंट और फ्यूचर में Indirect इसको अर्थानुसार हैज टू या हैव टू या हैड टू में या विल हैव टू या वुड हैव टू में बदल दिया जाता है। यानी कि जहाँ कंपल्सन शो किया जाए, आपको लगे कि जहाँ हमें कंपल्सन है यानी कि अनिवार्यता है। जैसे सी सैड उसने कहा कॉमा इन्वर्टेड कॉमा शुरू I must go full stop comma inverted commas में बंद। तो यहाँ देखिए कंपल्सन दिखाया गया है कि मुझे वहाँ अवश्य जाना है या जाना चाहिए। तो सी सैड दैट, अब यहाँ आपको आई को सी से चेंज करेंगे तो सी हो जाएगा, ये तो पढ़ चुके हैं। मस्ट को आप लिख देंगे हैड टू में, क्योंकि यह माना गया होगा हैज टू, क्या माना गया होगा हैज टू। गो का आपका गो ही रहेगा। तो ये एग्जाम्पल बहुत से आप देख सकते हैं। और तीन तरह से और चेंज होगा ये, एक तरह से और, उसे मैं आगे वीडियो लेक्चर में बताऊंगा। अब छोटी छोटी सी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। क्या है, दिस दिया है आपको तो आप दैट में चेंज कर देंगे, दीज होगा तो दोज में, हियर को देयर में, नाउ को देन में। तो इन चीज़ों का आप स्क्रीनशॉट ले लें, स्क्रीनशॉट ले लें दोस्तों इन चीज़ों का, और अपनी नोटबुक में आप इन्हें नोट कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले दिनों में जो मैं आपको Narration पढ़ाऊंगा डिटेल में तो वहाँ आपको दिक्कत ना हो। अब देखिए आपकी रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट में दी है तो आपको आ, क्रिया की फर्स्ट फॉर्म या क्रिया की फिफ्थ फॉर्म यानी एस या ई एस वाली फॉर्म को सेकंड फॉर्म में बदल देना है। डू डज को सेकंड फॉर्म में बदल देना है। डू डज नॉट अगर दिया है तो डिड नॉट में बदल देंगे। इज एम आर को वॉज वर में बदल देना है। हैज हैव को हैड में बदल देना है। वी टू को हैड प्लस थर्ड फॉर्म में चेंज कर देना है। डिड को हैड प्लस थर्ड में चेंज कर देना है। हैड का हैड ही रहेगा, हैड बीन का हैड बीन ही रहेगा। विल का वुड, सेल का शुड, इस पर हम चर्चा करेंगे अभी। कैन का कुड होता है, मे का माइट, कुड का कुड रहेगा, शुड का शुड रहेगा। मस्ट को अलग अलग तरीके से हम देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम असर्टिव सेंटेंस का अध्ययन करेंगे। वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट अवश्य दें। थैंक्स।